Hey guys, welcome to my channel. आज हम बनाएँगे सर्दियों का स्पेशल दूध, जिसे पीने के बाद सर्दियों में होने वाली प्रॉब्लम्स, खांसी, जुकाम, ठंड लगना कुछ भी नहीं होगा। सर्वाइकल, माइग्रेन की अगर प्रॉब्लम है तो उसमें भी काफ़ी हद तक आराम मिलेगा। इसे पीने से पुराने से पुराना जोड़ों का दर्द भी खत्म हो जाता है। ये दूध बहुत ही ज़्यादा टेस्टी है, हेल्दी है, बच्चों के लिए, बड़ों के लिए, सबके लिए बहुत ही ज़्यादा फ़ायदेमंद है। और सर्दियों में इसे ज़रूर बना के पीना चाहिए। और अगर आपने एक बार इस दूध को बना लिया तो आप हर बारी इसे ऐसे ही बनाएँगे। तो चलिए इतने सारे गुणों वाले दूध को बनाना शुरू कर लेते हैं। एक चाय वाला पैन ले लेंगे और इसमें एक छोटा चम्मच देसी घी का डाल देंगे। और घी के मेल्ट होने पर इसमें एक छोटा चम्मच गोंद का डाल देंगे और इसे भून मीडियम फ्लेम पर इसे भूनेंगे और ये बहुत जल्दी भुन जाता है और पॉपकॉर्न की तरह फूल जाता है।
लेंगे।
और अब इसमें एक छोटा चम्मच कमरकस का डालेंगे।
ये लाल रंग के छोटे छोटे से दाने होते हैं और पुराने से पुराना भी कोई दर्द हो, कमर दर्द हो तो ये उससे ठीक हो जाता है।
और इसे भी हम मीडियम फ्लेम पर भून लेंगे। और अब इसमें एक चम्मच बेसन का डाल देंगे और इसे अच्छे से भून लेंगे। इसमें और घी डालने की ज़रूरत नहीं है, जितना एक चम्मच हमने घी डाला था उसी में ही हम सारे सामान को भूनेंगे।
बेसन बहुत अच्छे से भुन गया है, इसका कलर भी चेंज हो गया है और इसमें से खुशबू भी आने लग गई है। और अब हम इसमें एक चम्मच जितना कटे हुए बादाम और कटे हुए काजू डाल देंगे और इसे भी अच्छे से रोस्ट कर लेंगे। काजू और बादाम बहुत अच्छे से भुन गए हैं और अब हम इसमें एक चम्मच खसखस का डालेंगे और इसे भी अच्छे से भून लेंगे। खसखस बहुत जल्दी भुन जाती है, इसीलिए हमने इसे सबसे बाद में डाला है। बस कुछ ही सेकंड में ये भुन जाती है और बिल्कुल स्लो फ्लेम पर ही हम इसे भूनेंगे। सारी चीज़ें अच्छे से भुन गई हैं और अब इसमें मैंने दो गिलास जितना दूध डाला है।
मैं ये दूध दो जनों के लिए बना रही हूँ। अगर आप ज़्यादा दूध बना रहे हैं तो सारी चीज़ों की क्वांटिटी भी आप उसी हिसाब से ही रखना। और हमने कमरकस और गोंद को डाला था, वो भी दूध में अच्छे से मेल्ट हो जाएगी। सर्दियों में आप इस दूध को तो ज़रूर ही बनाएँ क्योंकि इसके बहुत ही ज़्यादा बेनिफिट्स हैं। आँखें भी अगर थकी थकी हैं, अनिंद्रा है, नींद नहीं आ रही है तो उन सब चीज़ों के लिए भी ये बहुत अच्छा है। अच्छे से उबाल आने पर अब हम इसमें एक टुकड़ा मिश्री का मिलाएँगे।
ये धागे वाली मिश्री है और ये सबसे हेल्दी ऑप्शन है। इसकी जगह पर आप देसी खांड या फिर छुआरे का पाउडर भी डाल सकते हैं या फिर छुआरे को भी डाल सकते हैं।
अब हम इसमें मुनक्का डालेंगे। ये किशमिश के जैसा होता है, लेकिन इसका साइज़ बड़ा होता है।
एक पर्सन के लिए तीन से चार मुनक्का डाल सकते हैं, ज़्यादा नहीं डालेंगे, क्योंकि इसकी तासीर गर्म होती है। दूध में हमने जितनी भी चीज़ें डाली हैं, सारी चीज़ें बहुत ही ज़्यादा गर्म हैं, जो कि सर्दियों में बहुत ही ज़्यादा फ़ायदा करती हैं। और अब हम इसमें कुछ कलियाँ केसर की डाल देंगे। ये बिल्कुल ऑप्शनल है, इससे कलर अच्छा आएगा। और एक दो पिंच जितनी हल्दी डाल देंगे। हल्दी भी बहुत ही ज़्यादा फ़ायदेमंद होती है। एक उबाल आने के बाद पाँच मिनट के लिए स्लो फ्लेम पर हम इन सब चीज़ों को अच्छे से पका लेंगे। जब तक ये दूध पक रहा है, तब तक हम एक छोटा सा काम कर लेंगे। एक छोटा सा फ्राई पैन ले लेंगे और इसमें आधा कप जितना मखाने डालकर इसे रोस्ट कर लेंगे। ये भी बहुत हेल्दी होते हैं और किसी न किसी फॉर्म में इसे हमें ज़रूर खाना चाहिए।
ये।
हार्ट के लिए अच्छे होते हैं और किडनी को भी स्ट्रॉन्ग बनाता है। और इस तरीके से चेक कर लेंगे, अगर ये बड़े आराम से टूट रहा है तो इसका मतलब ये अच्छे से क्रिस्पी हो गए हैं। और इन मखानों को भी दूध में डालकर अच्छे से मिक्स कर देंगे। हमने स्लो फ्लेम पर दूध को 10 मिनट के लिए उबाल लिया है। गैस की फ्लेम ऑफ़ करके आधे घंटे के लिए दूध को ढक के रख देंगे। ऐसा करने से जो हमने मुनक्का डाला था वो अच्छे से फूल जाएगा। आप इसको शाम को भी बना के रख सकते हैं और जब आपको रात को पीना हो तो अच्छे से इसको गर्म करके आप इसे सर्व कर सकते हैं। दूध को रखे हुए आधा घंटा हो गया है। और ये देखिए कितना अच्छा कलर आया है दूध का। बहुत ही ज़्यादा हेल्दी, टेस्टी है ये दूध। और मुनक्का भी कितने अच्छे से फूल गया है। और गर्मा गर्म दूध को सर्व करेंगे। बहुत ही ज़्यादा हेल्दी है, टेस्टी है, आप इसे ज़रूर ट्राई करना, आपको ये बहुत ज़्यादा पसंद आएगा। अगर आपने इसे एक बारी बना लिया तो आप इसे बार बार बनाएँगे, क्योंकि ये बहुत ही ज़्यादा हेल्दी है और टेस्टी भी है। हमने इसमें जितनी भी चीज़ें डाली हैं सबकी तासीर गर्म होती है और सर्दियों में ये बहुत ही ज़्यादा फ़ायदा करती हैं। और गर्मा गर्म दूध को केसर से हम गार्निश कर देंगे, ये बिल्कुल ऑप्शनल है। आप इस दूध को ज़रूर ट्राई करना, आपको बहुत ज़्यादा पसंद आएगा। हेल्दी होने के साथ साथ ये बहुत ज़्यादा टेस्टी भी है और अगर आपको ये रेसिपी अच्छी लगी हो तो इसे लाइक, शेयर, सब्सक्राइब ज़रूर करें और जल्द ही मिलते हैं ऐसी ही अच्छी सी रेसिपी के साथ। तब तक के लिए bye bye, take care and thanks for watching.